नमस्कार दोस्तों, डेट है आज की 26 August 2020 और स्वागत है आपका Editorial Discussion में। आज तीन इश्यूज हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे केरला में एनवायरनमेंट की दुर्दशा के बारे में। दूसरे नंबर पे आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे इंडिया को कैसे मैन्युफैक्चरिंग हब बनाया जा सकता है। तीसरा आर्टिकल टेररिज्म से संबंधित और सबसे लास्ट में एथिक्स का एक छोटा सा पोर्शन। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल केरला में इन्वायरमेंट की दुर्दशा के बारे में है। आप जीएस पेपर थ्री के इस टॉपिक से और जीएस पेपर थ्री के कंजर्वेशन टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। क्या कंटेस्ट है? देखो, केरला में अब ऑलमोस्ट एनुअल बेसिस पर डिजास्टर्स आने लगे हैं। पिछले दो सालों में फ्लड्स आई और फ्लड्स भी बड़े स्केल पे आई। इसके साथ साथ लैंडस्लाइड्स भी देखने को मिला। यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल्स दिए गए हैं। पिछले साल मलापुरम डिस्ट्रिक्ट में लैंडस्लाइड की वजह से 59 लोगों की डेथ हो गई। इसके साथ साथ इडुकी डिस्ट्रिक्ट में एक जगह है पेटीमुड़ी, यहाँ पर एक पूरी की पूरी हिल कोलैप्स कर गई। इस वजह से वहाँ पे जो एस्टेट वर्कर्स रह रहे थे उन सबके घर सबमर्ज हो गए। इस डिजास्टर की वजह से 65 लोगों ने अपनी जान खो दी और अभी भी बहुत सारे जो लोग हैं मिसिंग हैं, मतलब उनका शव जो है वो नहीं मिल पाया है। तो क्वेश्चन उठता है आखिरकार ऐसा क्यों हो रहा है? देखो, अक्सर आपने पढ़ा होगा सोशल इंडिकेटर्स के मामले में केरला काफ़ी अच्छा परफॉर्म करता है, खास करके ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में। बट केरला में नेचुरल कैपिटल का एक्सप्लोइटेशन काफ़ी ज़्यादा हो रहा है और इस पर कोई ध्यान नहीं दे रहा है। नेचुरल कैपिटल मतलब फॉरेस्ट, नदियाँ, पहाड़, ये सब चीज़ें। आज के समय में केरला में सिचुएशन ये है, जब रिवर्स ड्राई हो जाती हैं तो उस पर कुछ लोगों के द्वारा अतिक्रमण कर लिया जाता है, यानी कंस्ट्रक्शन कर लिया जाता है। और जब रिवर्स में पानी होता है तो उसमें कूड़ा करकट फेंक दिया जाता है। आज केरला में रिवर्स काफ़ी ज़्यादा पोल्यूटेड हैं। इवन हिल्स को काट के घर बना लिया जाता है, रिसोर्ट बना दिया जाता है, बड़ी स्केल पे ऐसा हुआ है। इन सब चीज़ों को कुछ लोगों के द्वारा डेवलपमेंट का नाम दिया जाता है। अरे भैया, ये डेवलपमेंट नहीं है, इससे अल्टीमेटली इकोनॉमी पर ही असर पड़ेगा। जैसे देखो, अगर पानी की कमी हो जाएगी, पानी का बहुत ज़्यादा एक्सप्लोइटेशन होता है, तो वो जगह फिर रहने लायक नहीं होगी और वहाँ पर इन्वेस्टमेंट भी नहीं आएगी। केरला में कंज्यूमरिज्म का जो कल्चर है इतना ज़्यादा इसलिए भी बड़ा है, जैसा आपको पता है बहुत से लोग केरला से जाते हैं दूसरे देशों में काम करने के लिए, और जो रेमिटेंस आती है उसकी वजह से कंज्यूमरिज्म का कल्चर इतना ज़्यादा बढ़ा है केरला में और इससे इन्वायरमेंट को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा है। हाल ही में आपको याद होगा कोझिकोड में एक विमान हादसा भी हुआ था। देखो 2010 में मैंगलोर में जो विमान हादसा हुआ था उसके बाद से एक्सपर्ट्स ने कहा था कल को इस प्रकार का हादसा कोझिकोड एयरपोर्ट पे भी हो सकता है, क्योंकि कोझिकोड एयरपोर्ट भी टेबल टॉप रनवे है यहाँ पर, मतलब पहाड़ी के ऊपर रनवे है। बट अथॉरिटीज़ के द्वारा जरूरी सबक नहीं लिया गया। और देखो कोझिकोड का ये जो एयरपोर्ट है काफ़ी ज़्यादा बिजी है, इवन नेपाल के काठमांडू एयरपोर्ट और शिमला एयरपोर्ट से भी काफ़ी ज़्यादा बिजी है कोझिकोड का ये एयरपोर्ट। फिर भी जो ज़रूरी सावधानी बरतनी चाहिए थी वो ज़रूरी सावधानी नहीं बरती गई। लगातार बारिश हो रही थी और कहा यह जा रहा है शुरुआती जांच में प्लेन जो है वो स्लिप हो गया। देखो इस विमान हादसे का तो एग्जाम्पल है, मेन इस पॉइंट में ये कहने की कोशिश की जाती है राइटर के द्वारा, अगर देखो हम इन्वायरमेंट को इग्नोर करते हैं डेवलपमेंट के चक्कर में तो इवेंचुअली डेवलपमेंट ही प्रभावित होती है, इकोनॉमी ही प्रभावित होती है। जैसे अगर लैंड का आप ख्याल नहीं रखोगे, लैंड को बहुत ज़्यादा एक्सप्लोइट करोगे तो आपकी सॉइल फर्टिलिटी कम हो जाएगी और सॉइल फर्टिलिटी कम होने की वजह से एग्रीकल्चर की जो पैदावार है वो भी कम हो जाएगी। इसके बाद अब एक क्वेश्चन ये भी उठता है कि केरला की सरकार कुछ करती क्यों नहीं, जब इतना बड़े स्केल पे नेचुरल कैपिटल का एक्सप्लोइटेशन हो रहा है और उसका खामियाजा अब धीरे-धीरे भुगतना पड़ेगा ह्यूमन सिविलाइजेशन को और इम्पैक्ट सामने आना भी स्टार्ट हो गया है डिजास्टर्स की फॉर्म में, तो फिर सरकारें करती क्यों कुछ नहीं? इसका आंसर है पॉलिटिक्स। देखो दो पार्टीज या फिर यूं कहें दो अलायंसेस बार-बार रोटेट करके सत्ता में आते हैं केरला में। दोनों अलायंसेस जनता को नाराज नहीं करना चाहते, वोट बैंक पॉलिटिक्स है। उनको लगता है अगर हम सो कॉल्ड डेवलपमेंट के स्केल को कम करेंगे, गति को कम करेंगे तो लोगों को लगेगा कि इस सरकार ने कम विकास किया है, जबकि ये विकास है ही नहीं। अब इसके बाद क्वेश्चन उठता है रिस्पॉन्स क्या होना चाहिए। देखो हम हमारे नेचुरल कैपिटल को, नेचुरल रिसोर्सेज को कैसे कंजर्व करते हैं, इस पे डिपेंड करेगा केरला का जो फ्यूचर है या फिर पूरे इंडिया का जो फ्यूचर है वो कैसा होने वाला है। बात सिर्फ लैंड यूज की नहीं है, दूसरे नेचुरल कैपिटल की भी है, जैसे रिवर्स, हिल्स, फॉरेस्ट। कायदे से रिस्पॉन्ड तो सरकार को करना चाहिए, बट जैसा हमने डिस्कस किया वेस्टेड इंटरेस्ट के चलते पॉलिटिकल लीडर्स जरूरी कदम नहीं उठा रहे हैं। तो जनता को जागरूक होना होगा, सिविल सोसाइटी के लोगों को आगे आना होगा, सरकार पर दबाव बनाया जा सके, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जागरूक किया जा सके कि नेचुरल कैपिटल को इस प्रकार से एक्सप्लोइट करना ठीक नहीं है। कंक्लूजन में राइटर ये कहते हैं, देखो केरला का जो रियल मीनिंग है वो है लैंड ऑफ कोकोनट्स।
तो ज्योग्राफी के आधार पर केरला का नाम पड़ा है। सदियों तक यहाँ के लोगों ने नेचुरल रिसोर्सेज को कंजर्व किया है और अपने कंजप्शन पैटर्न को भी लिमिट किया है। बट जैसे ही इकोनॉमी ग्लोबलाइज हुई, डोमेस्टिक कंजप्शन एकदम से बढ़ गया केरला में, खास करके जैसा हमने पहले डिस्कस किया था रेमिटेंस की सहायता से लोकल इंफ्रास्ट्रक्चर बनने लगा। इससे धीरे धीरे लाइफ को खतरा पैदा होने लगा। क्यों? क्योंकि देखो, अगर आप रिवर की जगह पर अतिक्रमण करोगे तो फिर बाढ़ तो आएगी ना। अगर आप पहाड़ को काट के घर बनाओगे तो पहाड़ तो कोलैप्स करेगा ना। तो आवश्यकता यह है कंजप्शन पैटर्न को केरला में लिमिट किया जाए और स्टेट के जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं उनको कंजर्व किया जाए, अदरवाइज उनको रिवर्स करना बहुत ज़्यादा मुश्किल साबित होगा। तो ये हमने पूरा आर्टिकल डिस्कस किया केरला में एनवायरनमेंट की दुर्दशा के बारे में। चलते हैं आगे। नेक्स्ट आर्टिकल इंडिया को मैन्युफैक्चरिंग हब बनाने से संबंधित है। आप जीएस पेपर थ्री के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। क्या कंटेस्ट है? देखो, काफ़ी सारी ऐसी खबरें निकल के आई कि कोविड नाइन्टीन की महामारी आने के बाद बहुत सारी यूएसए, जापान, साउथ कोरिया की कंपनीज जिनकी यूनिट्स अभी चाइना में हैं, वो चाइना को छोड़ के किसी दूसरे देश में अपनी यूनिट इस्टेब्लिश करना चाहती हैं और इंडिया को वो एक बेहतर डेस्टिनेशन के रूप में देख रही हैं। तो क्या-क्या चैलेंजेस हैं उनके बारे में हम डिस्कस करेंगे और अभी हमारी क्या सिचुएशन है मैन्युफैक्चरिंग के मामले में अगर हम कंपेयर करें चाइना से, इसे भी हम डिस्कस करेंगे। देखो, सबसे पहले तो आर्टिकल में ये कहा जाता है कि इन रीजंस की वजह से बहुत सारी कंपनीज चाइना को छोड़ना चाहती हैं। रीजंस काफ़ी हैं। एक तो अभी ट्रेड वार चल रहा है यूएसए और चाइना के बीच। हो सकता है जिस प्रकार के अभी रिलेशंस हैं ये ट्रेड वार और ज़्यादा इंटेंस हों। जैसे चाइना की हुआवेई कंपनी को बाइकआउट किया जा रहा है बहुत से देशों के द्वारा। दूसरा, देखो, जैसे चाइना ट्रेड को एज ए वेपन के तौर पे इस्तेमाल कर रहा है तो काफ़ी सारी कंपनीज का चाइना के ऊपर से विश्वास टूट गया है। वो चाइना के ऊपर डिपेंड नहीं होना चाहती। उन्हें लगता है फ्यूचर में चाइना कुछ ऐसी पॉलिसी अपना सकता है जिससे हमको नुकसान होगा। और इवन सप्लाई चेन्स जिस प्रकार से डिसरप्ट हुई हैं कोविड नाइन्टीन की महामारी के बाद, तो वैसे भी कंपनीज किसी एक देश पर डिपेंड नहीं होना चाहती, वो डाइवर्सिटी लाना चाहती हैं सप्लाई चेन्स में।
तो ये कुछ कारण हैं जिसकी वजह से काफ़ी सारी कंपनीज चाइना को छोड़ के दूसरे देशों में अपनी यूनिट इस्टेब्लिश करना चाहती हैं। इस बैकग्राउंड में अगर हम देखें तो हमारे पास यानी इंडिया के पास एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है। सरकार इस अपॉर्चुनिटी का फ़ायदा उठा के भारत को आत्मनिर्भर बना सकती हैं, क्योंकि देखो काफ़ी सारी विदेशी यूनिट्स अगर इंडिया में इस्टेब्लिश होंगी ना तो सिर्फ इन्वेस्टमेंट आएगी हमारे देश में बल्कि टेक्नोलॉजी भी आएगी। टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र अगर इंडिया में होगा तो फिर उसका फ़ायदा डोमेस्टिक फर्म्स को भी होता है। अब हम कंपेयर करते हैं इंडिया की position as comparison to China. अभी देखो मैन्युफैक्चरिंग पावर के मामले में इंडिया चाइना से काफ़ी पीछे है। चाइना जहां एक तरफ वर्ल्ड मैन्युफैक्चरिंग आउटपुट के मामले में नंबर वन पर है, मतलब चाइना सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूट करता है वर्ल्ड मैन्युफैक्चरिंग आउटपुट में। इंडिया छठे स्थान पे है। इंडिया का टारगेट ये है 2022 तक ये इंश्योर करना है कि मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर हमारे देश की जीडीपी में 25 परसेंट कंट्रीब्यूट करें, जबकि 2018 में मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर हमारे देश की जीडीपी में कंट्रीब्यूट करता था सिर्फ 15 परसेंट और चाइना 30 परसेंट। मतलब 2018 में चाइना के मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर ने चाइना की जीडीपी में कंट्रीब्यूट किया 30 परसेंट और हमारे मैन्युफैक्चरिंग ने सेक्टर ने सिर्फ 15 परसेंट। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट देखो, जैसे 1991 में हमारे देश में एलपीजी रिफॉर्म्स आए थे, उसी प्रकार से 1978 में चाइना ने भी अपने देश की इकोनॉमी को ओपन कर दिया। उसके बाद इंडस्ट्री वैल्यू एडेड चाइना में ग्रो किया है कितने रेट से? एवरेज तौर पर 10.68 परसेंट की रेट से। जबकि 1990-91 में हमारे देश में जब रिफॉर्म्स आए थे तो हमने टारगेट ये रखा था कि मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर ग्रो करेगा 12 परसेंट की एनुअल रेट से। ऐसा नहीं हुआ, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर ने ग्रो किया सिर्फ 7 परसेंट की रेट से। इसके बाद एक्सपोर्ट की बात करें, चाइना देखो वर्ल्ड में मैन्युफैक्चरिंग गुड्स का सबसे बड़ा एक्सपोर्टर है। 2018 में चाइना का वर्ल्ड एक्सपोर्ट में कंट्रीब्यूशन था 18 परसेंट। इंडिया तो टॉप 10 एक्सपोर्टर कंट्रीज में शामिल नहीं था। टॉप 10 जो एक्सपोर्टर कंट्रीज हैं वो वर्ल्ड एक्सपोर्ट में, ग्लोबल एक्सपोर्ट में 83 परसेंट कंट्रीब्यूट करते हैं और इंडिया उन टॉप 10 कंट्रीज की लिस्ट में नहीं आता। अब बात करते हैं नेक्स्ट चैलेंजेस की। अगर इंडिया को हमें मैन्युफैक्चरिंग हब बनाना है तो क्या क्या चैलेंजेस हैं। सबसे पहला challenge disadvantageous tax policy environment.
टैक्स पॉलिसी एनवायरनमेंट जो है काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है हमारे देश में, काफ़ी बार कंपनीज टैक्स टेररिज्म का आरोप लगाती हैं। उसके बाद next, non conducive regulatory environment, high cost of industrial credit, loan काफ़ी महंगा मिलता है, वर्कफोर्स की क्वालिटी पुअर है, स्किल्ड नहीं है वर्कफोर्स जो है, लेबर लॉज काफ़ी ज़्यादा स्ट्रिक्ट हैं, ट्रेड पॉलिसीज रिस्ट्रिक्टिव हैं, रिसर्च एंड डेवलपमेंट पर कम खर्चा किया जाता है सरकार के द्वारा और कंपनीज के द्वारा, लैंड एक्विजिशन में बहुत लंबा समय लग जाता है और मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में सरकार बड़े स्केल पे एफडीआई को अट्रैक्ट नहीं कर पाई है। अगर देखो इन चैलेंजेस को एड्रेस नहीं किया जाता है तो हमारी जो ड्रीम है कि हमें इंडिया को मैन्युफैक्चरिंग पावर हाउस बनाना है चाइना के समकक्ष, तो ये ड्रीम हमारी अचीव नहीं हो पाएगी। अब लास्ट में बात की जाती है स्टेट्स के रोल्स की। चूँकि देखो इंडिया एक फेडरल कंट्री है, कोई भी प्लान हमें इंप्लीमेंट करना हो तो स्टेट्स के कोऑर्डिनेशन के बिना वो नहीं अचीव किया जा सकता, इसलिए स्टेट्स का पार्टिसिपेशन ज़रूरी है अगर इंडिया को हमें मैन्युफैक्चरिंग हब बनाना है। आज के समय में महाराष्ट्र, गुजरात, तमिलनाडु, कर्नाटक, उत्तर प्रदेश, इन राज्यों के द्वारा सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूट किया जाता है मैन्युफैक्चरिंग ग्रोथ में, जिसका एक रीज़न ये है इंडस्ट्रियल यूनिट इस्टाब्लिश करने के लिए लैंड चाहिए और ज़्यादा लैंड इन स्टेट्स में मिलता है, ये बड़े-बड़े स्टेट्स हैं। बट देखो सिर्फ अगर किसी राज्य में लैंड एरिया ज़्यादा है तो वहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर अच्छा होगा ये कोई ज़रूरी नहीं। जैसे आंध्र प्रदेश, बिहार, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, उड़ीसा, राजस्थान, तेलंगाना, वेस्ट बंगाल, इन राज्यों में भी लैंड एरिया अच्छा खासा है, बट मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर यहाँ पर ज़्यादा अच्छा नहीं है। तो इन स्टेट्स में हमें पर्टिकुलर रीजन्स को आइडेंटिफाई करना होगा। हर एक स्टेट के रीजन अलग-अलग हो सकते हैं कि मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर कमज़ोर क्यों है इन स्टेट्स में, और रीजन्स फाइंड आउट करने के बाद स्टेट स्पेसिफिक इंडस्ट्रियल स्ट्रेटजी को इंप्लीमेंट किया जाए। उसके बाद सरकार चाहती है कि स्टेट्स एक बेहतर प्लान बनाएं ताकि वो कंपनीज जो अपनी यूनिट अब रीलोकेट करना चाहती हैं वो इंडिया में आके अपनी यूनिट इस्टाब्लिश कर सकें। तो सेंटर ने स्टेट्स को बोला है आप इसके लिए एक बेहतर प्लान बनाइए। अगर देखो एक्शंस जो हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के, स्टेट गवर्नमेंट के, इंडस्ट्रीज के कोऑर्डिनेटेड होते हैं तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। हमारे अभी जो इलेक्ट्रॉनिक्स मिनिस्टर हैं रविशंकर प्रसाद, इन्होंने एक आइडिया दिया था जो काफ़ी अच्छा है। इन्होंने कहा था अगर हम हमारे देश में इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग को प्रमोट करना चाहते हैं तो एक स्ट्रेटेजिक ग्रुप का निर्माण किया जाए। इस स्ट्रेटेजिक ग्रुप में सेंट्रल गवर्नमेंट के रिप्रेजेंटेटिव हों, स्टेट गवर्नमेंट के रिप्रेजेंटेटिव हों और टॉप इंडस्ट्री एग्जीक्यूटिव्स भी हों। ये स्ट्रेटेजिक ग्रुप टीम वर्क की तरह काम करे, चर्चा करे, आइडियाज़ निकल के आएंगे, बेस्ट प्रैक्टिसेस निकल के आएंगी और बाद में उनको इम्प्लीमेंट किया जाए। ये आइडिया देखो काफ़ी अच्छा है। ये आइडिया ना सिर्फ इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्री को प्रमोट करने के लिए बल्कि पूरे मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को प्रमोट करने के लिए अपनाया जा सकता है। चलते हैं आगे। नेक्स्ट आर्टिकल टेररिज्म से संबंधित है। आप जनरल स्टडी पेपर थ्री के इस टॉपिक से आर्टिकल को कनेक्ट कर सकते हो। क्या कंटेस्ट है? यूएन काउंटर टेररिज्म चीफ ने सिक्योरिटी काउंसिल में एक स्टेटमेंट दी कि अभी भी इस्लामिक स्टेट के आतंकवादियों की प्रेजेंस है वेस्ट एशिया, अफ्रीका और वर्ल्ड के कुछ दूसरे इलाकों में। तो आर्टिकल में कहा जाता है ये एक प्रकार से देखो काफ़ी सीरियस वार्निंग है। वैसे ऑलमोस्ट दो साल पहले इस्लामिक स्टेट जो कि एक सुन्नी जिहादिस्ट ग्रुप है, इस ग्रुप को डिफीट कर दिया गया था, लेकिन बावजूद इसके दस हज़ार के आसपास इस्लामिक स्टेट जो फाइटर्स हैं वो एक्टिव हैं इराक में और सीरिया में। क्योंकि देखो जिन शहरों पर उन्होंने कब्जा करके रखा था वो शहर तो अब आज़ाद हो चुके हैं, लेकिन वहाँ पे पहले जो इस्लामिक स्टेट के फाइटर्स थे उन्होंने अब पनाह ले ली है, शेल्टर ले लिया है रिमोट एरियाज़ में, जैसे डेजर्ट्स। पूरी तरह से उन्होंने काम करना बंद नहीं किया है। वेस्ट अफ्रीका में इस्लामिक स्टेट का एक प्रोविंस है जिसमें तीन हज़ार इस्लामिक स्टेट के फाइटर्स हैं। आप अफ़गानिस्तान की बात कर लीजिए, अफ़गानिस्तान में इस्लामिक स्टेट के द्वारा समय समय पर अटैक्स कैरी आउट किए जाते हैं, कुछ रिलीजियस और एथनिक माइनॉरिटीज़ को टारगेट किया जाता है। कंसर्न देखो ये है, बेशक आज इस्लामिक स्टेट का किसी बड़ी सिटी पर कब्जा ना हो, लेकिन जैसा हमने डिस्कस किया डेजर्ट्स, माउंटेन्स और वो कंट्रीज़ जहाँ पे कन्फ्लिक्ट हैं उन देशों के रिमोट एरियाज़ में इस्लामिक स्टेट ने अपने ठिकाने बना के रखे हैं। खास करके खतरा है सीरिया और इराक को। सीरिया में जो असद रेजीम है वो युद्ध जीत चुका है, लेकिन आज भी सीरिया में काफ़ी सारी जगहों पर असद रेजीम का रूल नहीं है। जैसे इडलिब जो प्रोविंस है यहाँ पर रिबल्स का कब्जा है। सीरिया के नॉर्थ ईस्ट में कुर्दिश रिबल्स ने ऑटोनॉमी डिक्लेयर की हुई है और सीरियन टर्किश बॉर्डर पर टर्की और प्रो टर्किश रिबल्स ने मिलकर एक बफर जोन बनाया हुआ है। आप ये मैप देखिए, ये इडलिब है, यहाँ पर अभी भी रिबल्स का कब्जा है और ये वैसे सीरिया का इलाका है, बट यहाँ पर टर्किश और प्रो टर्किश रिबल्स ने बफर जोन बनाया हुआ है, मतलब इनकी फोर्सेस यहाँ पर पेट्रोलिंग करती हैं, जबकि इलाका सीरिया का है। और नॉर्थ ईस्ट में कुर्दिश लोगों ने अपनी ऑटोनॉमी अनाउंस की हुई है। तो मतलब सिविल वार ख़त्म होने के बावजूद सीरिया आज के समय में काफ़ी ज़्यादा डिवाइडेड है और अगर कन्फ्लिक्ट बढ़ता है तो इसका फ़ायदा फिर से इस्लामिक स्टेट के द्वारा उठाया जा सकता है। बात करें सीरिया के बाद इराक की, काफ़ी महीनों तक प्रोटेस्ट चलता रहा इराक में, इंस्टेबिलिटी रही। फाइनली सरकार अब इस्टाब्लिश हो गई है इराक में और प्राइम मिनिस्टर हैं मुस्तफ़ा अल कादिमी। ये देखो ऐसी सिचुएशन का सामना कर रहे हैं, एक तरफ ईरान अपना इन्फ्लुएंस इस्टाब्लिश करना चाहता है इराक के ऊपर और दूसरी तरफ इराक सॉरी दूसरी तरफ यूएसए अपना इन्फ्लुएंस बरकरार रखना चाहता है इराक के अंदर। तो जो प्रो ईरान शिया मिलिशिया हैं वो इराक के अंदर यूएस की ट्रूप्स पर अटैक करते रहते हैं। इस वजह से इराक भी एक प्रकार से बैटलफील्ड बनता जा रहा है यूएसए के ट्रूप्स के बीच और प्रो ईरान शिया मिलिशियाज के बीच। आप कह सकते हो कंफ्लिक्ट जो है आने वाले दिनों में बढ़ सकता है और इसका फायदा फिर से उठाया जा सकता है इस्लामिक स्टेट के द्वारा। इसके बाद बात करें अफ्रीका की, स्टोरी देखो अफ्रीका में भी अलग नहीं है। लीबिया में दो गवर्नमेंट्स अभी फिलहाल काम कर रही हैं, दोनों एक दूसरे से लड़ रही हैं पिछले हफ्ते के सीज फायर तक। लीबियन कन्फ्लिक्ट माली में भी अब फैल चुका है, बुर्किना फासो में भी फैल चुका है। यहाँ पर भी जिहादिस्ट ने अपनी एक स्ट्रॉन्ग प्रेजेंस इस्टाब्लिश कर ली है। लास्ट में आर्टिकल में यह कहा जाता है, देखो जहां पे कैओस देखने को मिलेगा, मतलब जहां पे इंस्टेबिलिटी होगी वहां पे मिलिटेंसी का जमन, जन्म होगा। जब तक ये देश इंस्टेबल रहेंगे तब तक इस्लामिक स्टेट भी एक्टिव रहेगा। अगर इन देशों में स्टेबिलिटी इस्टाब्लिश होती है तो फिर इस्लामिक स्टेट के पनपने के लिए संभावनाएं भी कम हो जाती हैं। एग्जाम्पल दिया जाता है, 2003 में यूएस ने इन्वेड किया था, आक्रमण किया था इराक के ऊपर। उसके बाद जो सिचुएशन पैदा हुई, जो कैओस क्रिएट हुआ इराक में, उसी कैओस की वजह से इस्लामिक स्टेट ने जन्म लिया और इस्लामिक स्टेट ने अपने आप को स्ट्रोंग बनाया। सीरिया में आप एग्जाम्पल ले लीजिए, सीरिया में सिविल वार चला और इसी सिविल वार का फायदा उठा के इस्लामिक स्टेट अपनी जड़ें जमास का सीरिया में।
तो इन फैक्ट्स का ध्यान रखना चाहिए बड़ी पावर्स को और रीजनल गवर्नमेंट्स को भी कि अगर वो आपस में लड़ती रहेंगी तो फिर इसका फ़ायदा जो जिहादिस्ट ग्रुप्स हैं वो उठाएंगे और फिर से आतंकवाद जो है वो पैर पसारेगा। तो ये हमने पूरा आर्टिकल डिस्कस किया टेररिज्म से संबंधित। अब लास्ट में एथिक्स का एक छोटा सा सेक्शन। इमोशनल इंटेलिजेंस की डेफिनेशन में देखो चार चीज़ें हैं। पहली चीज़ अपने इमोशंस को समझना, नोट करते जाइएगा। पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी, चार चीज़ें हैं इमोशनल इंटेलिजेंस की डेफिनेशन में। सबसे पहली चीज़ है अपने इमोशंस को समझना, उसके बाद दूसरों के इमोशंस को समझना, तीसरी चीज़ अपने इमोशंस को रेगुलेट करना, और चौथी चीज़ इमोशंस को रेगुलेट करके इस प्रकार से बिहेव करना जो सोशली डिजायरेबल हो, यानी सोसाइटी में जिस प्रकार के बिहेवियर की आवश्यकता है उस प्रकार से बिहेव करना अपने इमोशंस को रेगुलेट करके। तो ये कंप्लीट डेफिनेशन लिखिएगा अगर यूपीएससी इमोशनल इंटेलिजेंस के बारे में क्वेश्चन पूछती है। देखो सभी ह्यूमन बींग्स के पास इमोशंस हैं, सभी ह्यूमन बींग्स इमोशनल होते हैं और इमोशंस को एक्सप्रेस किया जाता है जॉय, हैप्पीनेस, सैडनेस, सोरो, इन सभी की टर्म्स में, यानी सुख, दुख, बहुत ज़्यादा खुशी, ये सब देखो इमोशंस की टर्म्स हैं। इन सब फॉर्म में इमोशंस को एक्सप्रेस किया जाता है। कोई पर्सन बहुत ज़्यादा खुश होता है तो खुशी एक इमोशन है, कोई बहुत ज़्यादा दुखी होता है तो दुख एक प्रकार से इमोशन है। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जो सिचुएशन के हिसाब से अपने इमोशंस को रेगुलेट कर लेते हैं। मान लीजिए कोई पर्सन बहुत ज़्यादा खुश है, लेकिन सिचुएशन ये डिमांड कर रही है कि अभी खुशी व्यक्त नहीं करनी चाहिए क्योंकि मौका ऐसा है कि आस पड़ोस में कोई दुख भरा इंसिडेंट हुआ है, तो उस पर्सन में वो उस सिचुएशन में वो पर्सन खुशी व्यक्त नहीं कर सकता। अगर वो पर्सन इमोशनली इंटेलिजेंट है तो वो पर्सन अपनी हैप्पीनेस वाले इमोशंस को रेगुलेट कर लेगा, यानी चेहरे पे हैप्पीनेस नहीं दिखने देगा। देखो दो तरह के करेक्टरिस्टिक्स होते हैं इमोशनल इंटेलिजेंस के, पॉजिटिव करेक्टरिस्टिक्स और नेगेटिव करेक्टरिस्टिक्स। पॉजिटिव करेक्टरिस्टिक्स में high level of emotional intelligence देखने को मिलती है और नेगेटिव करेक्टरिस्टिक्स में low level of emotional intelligence देखने को मिलती है। पॉजिटिव करेक्टरिस्टिक्स इमोशनल इंटेलिजेंस के जैसे ऑप्टिमिस्टिक, देखो सिचुएशन खराब है फिर भी आप उसमें पॉजिटिव चीज ढूंढ रहे हो, यानी आप अपने इमोशंस को कंट्रोल कर रहे हो, रेगुलेट कर रहे हो। Emotionally stable, consistency in behaviour, contentful, rational thinking, empathetic, यानी आप दूसरों के इमोशंस को समझ रहे हो। इमोशनल इंटेलिजेंस के अंदर दूसरी चीज क्या थी? दूसरी चीज थी Knowledge and understanding about others, दूसरों के इमोशंस को समझना। और एम्पैथेटिक मतलब आप दूसरों के जूतों में अपने आप को रखकर देख रहे हो दूसरों की फीलिंग्स को, तो इसका मतलब आप एम्पैथेटिक हो, मतलब आप में इमोशनल इंटेलिजेंस बहुत ज़्यादा है, आप दूसरों के इमोशंस को अच्छे से समझ रहे हो। Next, compassionate, doesn't think in black and white. Black and white में सोचने का मतलब है, कई लोग ऐसे होते हैं ना जो आर या पार सोचते हैं, आर या पार, यूपीएससी क्लियर हुआ नहीं हुआ तो काइंड ऑफ नेगेटिव थिंकिंग कि मैं बुरा कर लूंगा अपने आप के साथ। तो जो इमोशनली इंटेलिजेंस लोग होते हैं वो दूसरे सॉल्यूशंस पे काम करते हैं, सिर्फ ब्लैक एंड व्हाइट में नहीं सोचते, आर या पार में नहीं सोचते, वो दूसरे सॉल्यूशंस पे काम करते हैं, बीच का रास्ता अपनाते हैं, अपने इमोशंस को कंट्रोल करते हैं। उसी प्रकार से ये दूसरे कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। अब हम इमोशनल इंटेलिजेंस के नेगेटिव कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करते हैं। देखो, कोई पर्सन पैसिमिस्टिक है तो इसका मतलब वो अपने इमोशंस को कंट्रोल नहीं कर पा रहा है। इमोशनली अनस्टेबल होना, inconsistency in behaviour, discontentful, irrational thinking, stereotyping मतलब दूसरों के बारे में राय बना लेना, डिसकम्पैशनेट, इनडिफरेंट मतलब दूसरों के साथ क्या कुछ हो रहा है उसके उ-, उसको पूरी तरह से इग्नोर कर देना, एक प्रकार से जिसे कहा जाता है उदासीन रवैया, इनडिफरेंट अप्रोच, कि आप पे कोई असर ही नहीं हो रहा है, ये गलत अप्रोच है। आपके अंदर ऐसे इमोशंस होने नहीं चाहिए। मान लो आप रोड से गुजर रहे हो और साइड में किसी का एक्सीडेंट हुआ है, वहां पे कोई और नहीं है, आप सीधा-सीधा चले जाते हो, आप पे कोई असर ही नहीं हो रहा है, तो इसका मतलब आपके अंदर इमोशंस नहीं है। अगर आप उस पर्सन की मदद करते हो, अच्छे से कंपैशन दिखाते हो, हो तो इसका मतलब आपके अंदर इमोशनल इंटेलिजेंस है। तो ये सारे जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं वो नेगेटिव कैरेक्टरिस्टिक्स हैं इमोशनल इंटेलिजेंस के।
तो ये थी हमारी आज की डिस्कशन। फिलहाल इस डिस्कशन में इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.